ममता जी अभी भी उसको डिफेंट कर रही है क्यों अब मैं जा रिकाउंट करूं कि आपने हमारे सुविंदु जो को जाये नहीं दिया तो हाई कोट के आदेश पर गए तो महिलाएं कितना रोरो कर अपनी बाद बता रही है क्या छुपाना चाहती है ममता जी और क्यों छुपाना चाहती है ममता जी एक महिला मुख्यमंत्री ममता जी आपको इसका राजनीतिक जनता जवाब देगी ममता जी लाइब टू पे फॉर इट और हम अपने बीजेपी के कारकरताओं का बहुत सम्मान करते हैं जिसे वो संघर संदेश कर रहे हैं वहाँ जा करते हैं कि संदेश खाली का विशय बहुत गंभीर हो रहा है माननी एक कलगटा हरी कोट ने क्या टिपणी किया आपके सामने में यह आपने सुना है उसको ग्रिफतार क्यों नहीं किया जा रहा है और यह भी टिपणी है कि उसके हम पुलिस एडी रेड करने गई थी उससे के बादे समस्या शुरू हुई लेकिन उसके बाद जो सारी जानकारी सामने आ रही है यह किसी भी सब यह समाज के लिए शर्मना की नहीं निक्रिष्टा की पराकाश्टा है वाट इस इमर्जिंग देराफटर अबाउट पेटेंट असॉल्ट हुमिलियेटिंग ट्रीट्मेंट सेक्श्वल असॉल्ट अफ वोमन is a shame on our society and democracy जो मैं बहुत विनमता से कहना चाहूंगा है यह शर्म है ममता जी अभी भी उसको defend कर रही है क्यों अब मैं जारे recount करो कि आपने हमारे सुवेंदु जो को जाएं नहीं दिया तो हाई कोर्ट के आदेश पर गए तो महिलाएं कितना रोरो कर अपनी बाद बता रही है बहुत से दिल्ली के पत्रकार महिला पत्रकार गई उन्होंने उनको confirm किया मैं विशेश लुप से सारे मीडिया के लोग का अभिन्दन करूंगा दिल्ली के किसी का नाम देनी के आप शित्तन जिस तरह उन्होंने कवर किया है और अपने प्रतिदियों को भेज करके कवर कराया है वो सब उने एक ही बात कही है एक पत्रकार को गिर्फतार की कर लिया गया यह क्यों है क्या छुपाना चाहती है मम्ता जी और क्यों छुपाना चाहती है मम्ता जी एक महिला मुख्यमंत्री अपनी साख पुलिटिकल साख बचाने के लिए महिलाओं की इज्जत को दाव पर लगा रही है क्यों उनका जमीर कहां मर गया है और आपको याद होगा कि मम्ता जी ने जब सीपीएम के अत्याचार के खिलाफ संघर्ष किया था वह बहुत अनिश्चित कालत अर्शम में बैठी थी तो हम सभी उनके मुरीद बने उनकी बहुत तारीफ किया जो संघर्ष किया वो उस संघर्ष ये आगे निकली है और क्या हो गया है कि अज उनका अत्याचार पुलिस का दमन सीपीएम के दमन से भी आगे निकल गया है कभी मम्ता जी अपने अंतर विवेक पर कुछ सोचती है क्या यह हम जरूर कहना चाहेंगे हम वहां की नारियों का बहुत अभी नंदन करेंगे उनके साहस का और क्या कलकत्ता से मात्र 75-80 किलोमेटर दूर ऐसा हो सकता है क्या कि लोगों की जमीन छेलनी जाए वो खेती में धान उगाते हैं बाकी फसले गवाते हैं सब में पानी छोड़कर के कहा यही मचली पालो प तो जमीन के कब्जा करना उनको बेदखल करना महलाओं की आबरू लूटना और मुझे सबसे तो तारीफ उन्हें आश्चर हुआ है कि जो एसाइटी जा रही है ममताजी ने बनाए वो क्या सवाल पूछ रही है आज का यह ख़़ारों ने लिखा है उस पर मतलब सुप्रीम कोड के गाइडलाइन बहुत सक्त है इन केस अफ सेक्शल असॉल्ट एन अब्यूज अफ वोमन्स परसंड पूछताश एक नॉर्म से होने चाहिए और एसाइटी पॉब्लिक में जाकर के एकी सवाल पूछ रही है बार बार क्या हुआ कब हुआ कैसे हुआ मतलब वो सवाल कर रही है कि उनको और बेज़त कर रही है ताकि उनका मनोमल टूटे तो भारतीय जंता पार्टी अपने राष्टी मेंज चे इसकी बहुत भरस्ता करती है और ममताजी आपको इसका जवाब देना पड़ेगा और ममताजी आपको इसका राजनीतिक जंता जवाब देगी ममताजी उल्हाव टू पे फॉर इट और हम अपने बीजेपी के कार्यकरताओं का बहुत सम्मान करते हैं जिसे हो संघर्ष कर रहे हैं वहाँ जा करते हैं पूरी पार्टी पूरी मजबुदी के साथ खड़ी है